Hello everyone, welcome back in our YouTube channel. आज मैं आप सभी लोगों के लिए केस स्टडी नंबर थ्री लेके आ चुका हूं, जिसमें आज मैं आप सभी लोगों को कवर करवाऊंगा वेस्ट बंगाल की फोक डांस के बारे में एंड उसके रिगार्डिंग जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनते हैं जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, एसएससी या फिर जितने भी वनडे एग्जामिनेशन होते हैं, उस सारे पॉइंट्स को मैं इस वीडियो में कवर करवाऊंगा। उससे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो केस स्टडी नंबर टू और केस स्टडी नंबर वन आई है, उसमें मैंने आप सभी लोगों को उत्तर प्रदेश एंड आसाम के फोक डांस के बारे में कवर करवाया था। अगर आप सभी लोगों ने उस केस स्टडी को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से जाकर देख सकते हैं। मैं नितेश एंड आज मैं आप सभी लोगों को केस स्टडी नंबर थ्री में वेस्ट बंगाल के फोक डांस के बारे में बताऊँगा। और रही बात पीडीएफ की, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूँ, वीडियो कंप्लीट होने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आप सभी लोगों को लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप लोग जाइएगा, वहां से आप सभी लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बाइलिंगुअल रहेगा। आप लोग उसको कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हैं उस पीडीएफ में, और उस पीडीएफ में पूरा लिखा हुआ रहेगा जो आप सभी लोगों को यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और मैं आप सभी लोगों को बता दूं, एक बार अगर आप लोग इस पूरे सेशन को कवर कर लेते हैं तो आप लोग कभी भी नहीं भूलिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि फोक डांस होता क्या है। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, folk dance is common people dance, यानी कि इस डांस को कोई भी व्यक्ति परफॉर्म कर सकता है, ना ही कि इसमें कोई ज़्यादा रूल है, ना ही कोई इसमें रेगुलेशन है। यानी कि इस डांस में रूल रेगुलेशन नहीं होता है, इस डांस को कोई भी व्यक्ति परफॉर्म कर सकता है, उस डांस को कहा जाता है फोक डांस, ठीक है। और इसमें जो है कि मेन एनर्जी चाहिए रहता है। और इस डांस को हम लोग कब परफॉर्म करते हैं, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जब भी हम लोग खुश होते हैं या फिर शादी वगैरह रहता है, किसी का बर्थडे पार्टी रहता है, या फिर एग्रीकल्चर अच्छा हुआ, हमारा हार्वेस्टिंग अच्छा हुआ, तब हम लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। वेस्ट बंगाल में टोटल जो है कि इलेवन फोक डांस होते हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर पर आता है वो है गंभीरा, सेकंड नंबर पर आता है वो है ढाली, थर्ड नंबर पर आता है वो है जतरा, फोर्थ नंबर पर आता है वो है कीर्तन, फिफ्थ नंबर पर आता है वो है लाठी, सिक्स नंबर पर आता है वो है संथर, फिर तूसू, बाउल एंड then जो नाइन्थ नंबर पर आता है छो, फिर आता है बरित्रा एंड इलेवेंथ नंबर पर आता है रविंद्रा संगीत। सबसे पहले हम लोग कवर करेंगे गंभीरा डांस। गंभीरा डांस जो है कि एक फोक डांस है, कहाँ का, वेस्ट बंगाल का। और इस डांस को जो है कि परफॉर्म किया जाता है, आ, कब परफॉर्म किया जाता है, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो चरित्रा संस्कृति का जो फेस्टिवल रहता है तब इस डांस को परफॉर्म किया जाता है। कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है, तो इस डांस को वो लोग जो है कि मंदिर में परफॉर्म करते हैं। Gambhira dance is a folk dance of West Bengal. This dance form is performed in a temple during the festival of Charitra Sanskriti. Traditionally, the dance performed tell story of love of Lord Shiva and Parvati and stories of God Kali. यानी कि जब भी वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो वो लोग किसके स्टोरी के बारे में बताते हैं, किसके स्टोरी को शो करते हैं, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, लॉर्ड शिवा, पार्वती एंड काली माता के स्टोरी के बारे में बताते हैं जब वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। तो Gambhira dance is also performed in a duet और in group depending upon the number of participants. यानी कि जितने मेंबर उस डांस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसके हिसाब से देखा जाता है कि वो लोग उस डांस को सिंगल सिंगल परफॉर्म कर रहे हैं या फिर ग्रुप में परफॉर्म कर रहे हैं। The character of the dance represent like Shiva, Parvati and Kali. यानी कि जो भी कैरेक्टर उस डांस को परफॉर्म करते हैं तो वो लोग किसके जैसे दिखते हैं, या तो वो लोग कोई शिव भगवान की तरह दिखता है, या फिर वो लोग कोई पार्वती माता की तरह दिखते हैं, या फिर वो लोग कोई काली माता की तरह दिखते हैं। यानी कि वो लोग जो है कि अपने आप को वैसे ही कपड़े पहनकर आते हैं जैसे कि वो लोग लॉर्ड शिवा, पार्वती एंड काली की तरह दिख सके, और जब वो लोग डांस को परफॉर्म करें तो एक रियल स्टोरी लगे उनके लव स्टोरी की। ठीक है, तो हम लोग आगे बात करते हैं जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Dhali. Dhali dance is another heroic folk dance of West Bengal during the historic time after winning the battle. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो ढाली डांस है इसे हीरोइक डांस माना जाता है। अब बात करते हैं कि इसको हीरोइक डांस क्यों माना जाता है वेस्ट बंगाल का। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं पहले के समय में जो भी लोग बैटल जीत कर आते थे, यानी कि लड़ाई या वार जीत कर आते थे, तो नेक्स्ट वॉर के लिए अपने आप को इंस्पायर करने के लिए, अपने आप को मोटिवेट करने के लिए वो लोग जो है कि एक डांस परफॉर्म करते थे जिसका नाम था ढाली। एंड वो लोग जब इस डांस को परफॉर्म करते थे तो बेसिकली उनके हाथ में दो इंस्ट्रूमेंट होता था, एक होता था तलवार और एक होता था जिससे वो लोग किसी के वार को रोकते थे। ठीक है, आप लोग इस फिगर में देख सकते हैं, दोनों फिगर ढाली डांस को ही शो कर रहा है। ठीक है, अब हम लोग आगे बात करते हैं जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है कीर्तन। कीर्तन से ही समझ में आ रहा है कि इस डांस में जो है कि मंत्र वगैरह या फिर जाप वगैरह के बारे में बताया गया होगा। Kirtan dance is one of the most common folk dance performed in West Bengal state of India. India के स्टेट वेस्ट बंगाल में इस डांस को मोस्टली परफॉर्म किया जाता है। एंड मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जब भी वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो उनके हाथ में जो बेसिकली जो इंस्ट्रूमेंट्स रहते हैं आप लोग इस फिगर में देख सकते हैं, या फिर उनके पास ढोलक रहता है, या फिर चैंटिंग करने का इंस्ट्रूमेंट रहता है, या फिर उनके हाथ में जो आप लोग विष्णु भगवान जी के हाथ में देखते हैं जब वो लोग नारायण नारायण बोलते हैं तो जो उनके हाथ में रहता है वो रहता है उनके हाथ में। और वो लोग जब इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो लॉर्ड विष्णु यानी कि विष्णु भगवान के बारे में ही सोचते हैं और उन्हीं के नाम का जाप करते हैं, उन्हीं के नाम का मंत्र उच्चारण करते हैं और अपने आप को उन्हीं के प्रति समर्पित कर देते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है लाठी। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आप सभी लोगों ने बेसिकली देखा होगा मुहर्रम के समय में इस डांस को परफॉर्म होते हुए। एंड जो वेस्ट बंगाल में जो मोमेडियम समुदाय के जो लोग रहते हैं, जो इस डांस को परफॉर्म करते हैं, तो वो लोग जो है कि 10 दिन तक ये जो वहाँ पर परफॉर्म होता है, तो वो लोग बेसिकली मुहर्रम के टाइम में अपने अंदर के दुख दर्द पीड़ा को शो करते हुए इस डांस को परफॉर्म करते हैं। और वो लोग या फिर लाठी का यूज़ करके या फिर तलवार का यूज़ करके अलग-अलग डांस परफॉर्म करते हैं। आप सभी लोगों का जो नेक्स्ट डांस है वो है Tusu. The Tusu dance had its own beauty and culture and it is also performed during the month of Pausa. It is found in month of December and January. The Tusu dance of Birbhum district is very famous. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो तुसु डांस होता है इसकी एक अपनी खूबसूरती है और इसका एक अपनी संस्कृति है, और ये जो है कि पौष के माह में किया जाता है और ये जो है कि दिसंबर और जनवरी के माह में भी पाया जाता है, ठीक है। और बीम बीरभूम जिला है एक कहाँ का, वेस्ट बंगाल का, वहाँ पर ये डांस बहुत ज़्यादा फेमस है। कौन सा स्टेट है? वो है बीरभूम। बीरभूम, वेस्ट बंगाल के बीरभूम जिला में इस डांस को बेसिकली ज़्यादा परफॉर्म किया जाता है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है, तुसु डांस को वेस्ट बंगाल के किस जिला में परफॉर्म किया जाता है, तो वो हो जाएगा बीरभूम, ठीक है। अब हम लोग आगे बात करते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Baul. It is another famous dance of West Bengal. It always has a special position in the tradition and culture of West Bengal. You will feel nice to have glimpse of dance performance of the dancer. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, ये एक वेस्ट बंगाल का फोक डांस है और वेस्ट बंगाल की परंपरा में इसका बहुत अच्छा नाम है और इसका एक अलग दर्जा दिया जाता है इस डांस को। और जो डांसर्स रहते हैं, जो इस डांस को परफॉर्म करते हैं, उनका झलक देखकर आपको ही बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि वो लोग जो है कि इस डांस को बहुत अच्छे तरह से परफॉर्म करते हैं। They also maintain perfect style and postures. The dancers are well trained and have a passion of the dance. It will be highly exciting to be participate in this dance. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो भी वो डांसर आते हैं वो लोग वेल ट्रेंड होते हैं और वो लोग बहुत भावुक होते हैं इस डांस को परफॉर्म करने के लिए, और उनके अंदर बहुत जुनून होता है अंदर से इस डांस को परफॉर्म करने के लिए। और जो और वो लोग ये सोचते हैं कि जब वो लोग इस डांस को परफॉर्म करेंगे तो उनके लिए बहुत रोमांचक होगा। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, वो लोग कुछ ऐसे इस डांस को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं इस पिक्चर के अंदर। और वो लोग जब भी इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो जो डांसर्स रहते हैं वो लोग वेल ट्रेंड रहते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है छो।
In the Mayurbhanj district, Chhau dance is well known as style of performance. This is properly appreciated usually during the Chaitra month. The part of the sun is while its meals are accomplished. This performance fashion adds culture and tradition importance to itself, even as additionally being wonderful and depicting the Ramayana and Mahabharata.
मैं आप सभी लोगों को बता दूं, मयूरभंज ज़िले में छौ जो डांस है बहुत फेमस है, उसकी एक अलग शैली है जिससे जो है कि उचित स्थान दिया जाता है और उचित रूप से सहारा जाता है। मैं आप सभी लोगों को बता दूं, आमतौर पर जो ये डांस है चैत के महीने में आता है, जब ऐसा माना जाता है कि जब सूरज अपनी पथ पर चलता हुआ निकलता है, यानी कि जब कड़कती जब धूप रहता है तब वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं और वो लोग अपने संस्कृति को फॉलो करते हुए इस डांस को परफॉर्म करते हैं और वो लोग इसके साथ साथ रामायण और महाभारत के साक्षरों को भी दर्शाते हैं। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसे इस डांस को वो लोग परफॉर्म करते हैं। आप लोग देख सकते हैं टाइट धूप है और वो लोग रामायण और महाभारत को भी दर्शा रहे हैं इस डांस के अंदर।
अब हम लोग आगे बात करते हैं जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है रविंद्र संगीत। एंड मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो रविंद्र संगीत डांस का जो नाम है ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के नाम पर लिया गया है। The Rabindra Sangeet dance is one of the traditional dance of West Bengal. Most young people including girls perform this dance. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो रविंद्र संगीत डांस है ये एक ट्रेडिशनल फोक डांस है कहाँ का, वेस्ट बंगाल का। और इसमें जो है कि अधिकतर यंग लड़के एंड लड़कियाँ इस डांस को परफॉर्म करती है। It will be nice to know that this dance is performed even in many foreign countries. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं ये हमारे लिए और हमारे संस्कृति के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि इस डांस को जो है कि फॉरेन में भी अपनाया जा रहा है और फॉरेन के लोग भी इस डांस को परफॉर्म करते हैं। People come here to West Bengal to crisis the place of Rabindranath Tagore and enjoy the dance. यानी कि जो लोग सब रहते हैं फॉरेन से या दूसरे प्लेस से रविंद्रनाथ टैगोर जी के जगह को और इस डांस के आनंद को लेने के लिए बाहर से आते हैं। ठीक है, If you once view the dance you will never forget in your life. यानी कि आप लोग इस डांस को एक बार परफॉर्म होते हुए देख लेते हैं तो आप लोग अपने लाइफ में कभी भी इस डांस को नहीं भूलिएगा, ऐसा कहा जाता है। You can also participate in this dance. यानी कि जब वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते रहते हैं, वहाँ के जो गर्ल्स एंड यंग पीपल होते हैं जो लोग इस डांस को परफॉर्म करते रहते हैं, अगर आप लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप लोग भी उनके साथ इस डांस को पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं वो लोग कुछ ऐसे इस डांस को परफॉर्म करते हैं। अब हम लोग आगे बात करते हैं जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है जतरा।
Jatra, a form of folk drama combining acting, song, music, dance, characterized by stylish deliver and gestures and oration. Jatra is believed to have developed from ceremonial function held before starting on a journey. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जतरा जो है कि एक फोक ड्रामा भी है। इसको जो है कि अलग-अलग रूप में लिया जाता है, जैसे कि संगीत हो गया, म्यूजिक हो गया, डांस हो गया, इन सभी को इसमें किया जाता है। और इसमें जो है कि शैलीवृद्ध टाइप के वो लोग इसको प्रस्तुत करते हैं एंड जो है कि वो लोग अतिरंगी इशारों और भाषण के विशेषताओं पर इस डांस को परफॉर्म करते हैं। और ऐसा माना जाता है कि जो जतरा है, जतरा का शुरुआत कहाँ हुआ था, तो किसी भी यात्रा के शुरुआत करने से पहले जो आयोजित किया जाने वाला जो अनौपचारिक समारोह होता है उसी को ही जतरा कहते हैं और वहीं से जतरा का विकास हुआ था। अब हम लोग आगे बात करते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Santhal. Santhal is one of the most abundantly found tribes in India. A major chunks of this tribe can be found in West Bengal and Jharkhand. Santhal tribe has a rich culture, lineage and immense solidarity. Its members are basically the devotees of Thakurji, the deity they believe created this world. They move to the beats of music to celebrate the glory of the nature, raise a message and offer a prayer of the presiding deity of the tribe through a dance known as Santhal dance.
मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो संथाल जो है भारत में सबसे अधिक पाई जाने वाली जनजाति में से एक है और इस जनजाति का एक बड़ा हिस्सा पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल एंड उत्तराखंड में पाया जाता है। संथाल जनजाति के जो लोग होते हैं उनके अंदर एकजुटता बहुत होती है और उनकी जो संस्कृति है उसमें वो लोग सब एकजुट होकर कोई काम करते हैं। ठीक है, इनके जो सदस्य होते हैं वो लोग मूल रूप से जो है कि ठाकुर जी के भक्त माने जाते हैं और ठाकुर जी के ही भक्त होते हैं, जिनके बारे में उनका ये मानना है कि उन्होंने ही इस दुनिया को बनाया है। ठीक,
जब भी वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं संथाल को, तो वो लोग जो है कि अपने माइंड में एक गाना, एक बीट्स धुनधुनाते हैं, जिससे जो है कि जो उनका डांस होता है उससे जाने जाने वाले जितने भी उनके सदस्य होते हैं उसके माध्यम से वो लोग जो है कि अपने जनजाति के जो इष्ट देव की प्रार्थना करते हैं वो लोग उनको जो है कि अपना आश्रय देते हैं। यानी कि वो लोग इष्ट देव की पूजा करते हैं और उनके जो गुरु रहते हैं, कौन रहते हैं, ठाकुर जी रहते हैं। और उन्हें ऐसा लगता है कि ठाकुर जी ने ही इस दुनिया को बनाया है। आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं।
मैंने इस केस स्टडी में आप सभी लोगों को वेस्ट बंगाल के ग्यारह फोक डांस के बारे में बता दिया है। एंड मैं आप सभी लोगों को बता दूं, इस क्लास का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और जो अगली केस स्टडी आएगी हमारी केस स्टडी नंबर फोर, उसमें मैं आप सभी लोगों को केरला के फोक डांस के बारे में बताऊंगा। अगर आप सभी लोगों ने केस स्टडी वन और केस स्टडी नंबर टू नहीं देखा है तो जाकर देख लें, वो आप सभी लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा।